श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब? आज नवमी तिथि है और आपको केवल नौ लौंग और एक पान के पत्ते से बहुत ही अचूक उपाय करना है, जो आपके जीवन से बड़े से बड़ा कर्ज भी अगर आपका होगा तो वो सब दूर होने वाला है। पूज्य गुरुदेव की कथा सुन करके, समझ करके प्रयास करते हैं कि आप तक उनके दिव्य उपाय बिल्कुल सरल विधि से, सरल तरीके से पहुंचाए जाएं, ताकि आप उन उपायों को कर पाएं। अगर चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस करें और कमेंट में हमेशा की तरह श्री शिवाय नमस्तुभ्यम जरूर लिखें। देखिए, आज के दिन जो है वो रवि पुष्य योग, सर्वार्थ सिद्धि योग और रवि योग का ये त्रिवेणी योग का संयोग बन रहा है और ये संयोग बहुत ही अतिशुभ होता है, तो इसीलिए आपको ये क्रिया करनी है। देखिए, आज के इस वीडियो में हम आपको दो उपाय बताएंगे, दोनों में से जो सा उपाय आपको करना है वो आप कर लीजिए, ठीक है। सबसे पहला जो उपाय है वो है कि आपको आपके घर में माता रानी को आज के दिन आपको कुमकुम की टिकी लगानी है। उनके सामने आपको एक घी का दीपक प्रज्वलित करना है, हो सके तो घी का दीपक प्रज्वलित करें। अब आप आपके हाथ में दो लौंग ले लें, ठीक है। अब आपको ओम सिद्धिदात्रे नमः इस मंत्र का 108 बार जाप करके वो जो दो लौंग है वो आपको घी के दीपक के अंदर डाल देनी है। इस प्रकार से आपको ये क्रिया करनी है और आपके जीवन में जो भी कर्ज है उसे दूर करने की माता रानी से प्रार्थना करनी है। बड़ा ही आसान उपाय है ये। अब आप क्या करेंगे, माँ सिद्धिदात्री की आपको माँ अम्बे जी की आरती आपको करनी है उसी दीपक से। इतनी बात आ गई आपको समझ में। अब आप क्या करेंगे, आपके घर में हर जगह आपको हवा में ओम लिखना है। जैसे आप कमरे में पहुंच जाएं और आप उंगली, अनामिका उंगली से ओम लिखें, ठीक है। हवा में ही आपको ओम लिखना है। स्वास्तिक का चिन्ह भी बना सकते हैं, त्रिशूल का चिन्ह भी बना सकते हैं। तो इस प्रकार से आप आपके घर के हर एक कमरे में जा करके आप हवा में इस प्रकार से लिख सकते हैं। इससे क्या होगा कि आपके जीवन में दैविक शक्ति जो है वो बहुत ही प्रभावशाली होगी और आपके जीवन से बड़े से बड़ा कर्ज जो होगा वो दूर हो जाएगा, ठीक है। ये आपको पहला उपाय करना है। दूसरा उपाय ये है कि आज के दिन आपको किसी भी हनुमान जी के मंदिर में जाना है। साथ में आपको एक नागरवेल का पान का पत्ता, खंडित नहीं होना चाहिए, कटा-फटा नहीं होना चाहिए, एक पान का पत्ता लेकर के जाएं। पान के पत्ते के ऊपर आपको नौ लौंग रख देनी है और थोड़ा सा सिंदूर, सूखा सिंदूर आपको डाल देना है। लाल हो या नारंगी हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई सा भी डाल सकते हैं। अब आपको उसकी पुड़िया बना देनी है, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, लाल मोली के धागे से उसे चारों तरफ से लपेट देना है। क्या करना है, हनुमान जी के मंदिर में जा करके इसे आप अर्पित करेंगे, लेकिन भगवान श्री राम का आपको मंत्रों का जाप करना है। राम राम का भी मंत्र का जाप कर सकते हैं, श्री राम शरणम मम का भी जाप कर सकते हैं, या ओम श्री रामचंद्राय नमः इस मंत्र का भी 108 बार जाप कर सकते हैं। जोन सा भी आपको मंत्र अच्छा लगे वो आप जाप करें। कुछ भी नहीं आता है तो केवल राम राम का 108 बार आप जाप कर लें। उसके बाद ये जो बीड़ा है वो हनुमान जी के वहां पर रख करके आ जाएं और कर्जों से मुक्ति दिलाने की आपको प्रार्थना करनी है। रविवार के दिन हमें पान के पत्ते वाले उपाय जो है वो ज़रूर करना चाहिए, बहुत ही प्रभावशाली होते हैं। अगर कुछ भी चीज़ समझ में ना आए तो कमेंट में पूछ लेना, गलती बिल्कुल भी मत करना। कभी भी कर सकते हैं, सुबह से लेकर के रात तक, जब आपकी इच्छा हो जब आप कर सकते हैं। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।